हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल sarla classes में। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ एक नई वैकेंसी के बारे में जो कि ज़्यादा बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसकी जो सूचना है या इन्फॉर्मेशन है वो निकाला गया है चौदह एक दो हज़ार इक्कीस को। आप स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे कि कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला कोरबा छत्तीसगढ़ के द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई है और विषय में आप देख पा रहे होंगे कि डीएमएफ पद अंतर्गत मोहल्ला क्लिनिक हेतु मानव संसाधन के स्वीकृत संविदा पदों हेतु वॉक इन इंटरव्यू विज्ञापन सूचना अपलोड करने बाबत, मतलब इसमें वॉक इन इंटरव्यू होने वाली है और साथ ही मोहल्ला क्लिनिक के समुचित संचालन हेतु संविदा रिक्त संविद स्वीकृत सं, रिक्त संविदा पदों की भर्ती हेतु दिनांक एक फरवरी 2021 से 2 फरवरी 2021 एवं 4 फरवरी 2021 को वॉक इन इंटरव्यू हेतु विज्ञापन सूचना जारी की गई है, जिसको कि आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके डिटेल्स के बारे में बात कर लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से पद जो हैं दिए गए हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख लीजिए कि विज्ञापन जो दिया गया है, जैसा कि मैंने बताया चौदह तारीख को दिया गया है। इसमें जो है कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला कोरबा छत्तीसगढ़ के द्वारा ये जो इन्फॉर्मेशन है वो आई है। हम इसमें बात करेंगे, इसमें बहुत सारे पद हैं, AYUSH, MO AYUSH, RMA, nursing officer और सेक्रेटरियल असिस्टेंट जिसको डीयू कहते हैं उसके पद पर है। हम बात करेंगे nursing ऑफिसर के पद के लिए। nursing ऑफिसर की जो टोटल वैकेंसी है निकाली गई है वो तीस पद निकाली गई है, जिसमें कि जनरल के लिए दस है, ओबीसी के लिए चार है, एससी के लिए तीन है और एसटी के लिए तेरह है। अब इसमें सैलरी की बात करते हैं। सैलरी जो है उसमें सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये निर्धारित की गई है। साथ ही एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में हम देख लेते हैं कि हमें nursing ऑफिसर के लिए कौन से एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फुलफिल फुलफिल करने होंगे। इसमें है बीएससी nursing और GNM course passed and live registration in Chhattisgarh nurses registration council, जिसमें कि आप जीएनएम या बीएससी दोनों कोर्स जो है वो अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही आपका लाइव रजिस्ट्रेशन होना चाहिए छत्तीसगढ़ नर्सेस रजिस्ट्रेशन काउंसिल में, जिसमें कि सैलरी मैंने बता दी थी कि सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये है। अब बात करते हैं कि इसकी जो वॉक इन इंटरव्यू है वो कब होने वाली है। तो वॉक इन इंटरव्यू में हम देख लेते हैं कि nursing ऑफिसर की जो वॉक इन इंटरव्यू है वो दो फरवरी 2021 को होने वाली है। ठीक है, तो इसमें दिशा निर्देश देख लेते हैं कि दिशा निर्देश को आपको कब उपस्थित होना है और कब आपका सत्यापन होगा, कब आप पात्र अपात्र होंगे या फिर आपत्ति कब आप दे सकते हैं। तो सबसे पहले जो है पंजीयन हेतु निर्धारित समय जो है सुबह दस से एक बजे तक है। ठीक है, आप पंजीयन दस से एक बजे तक करा सकते हैं। पात्र अपात्र की सूची का प्रकाशन दोपहर एक बजे तक किया जाएगा। उसके बाद उसी पात्र अपात्र सूची के प्रकाशन के बाद दावा आपत्ति हेतु समय तीस मिनट आपको दिया जाएगा। ठीक है, दावा आपत्ति निराकरण पश्चात जो भी पॉसिबल हो या अगर ज़्यादा संख्या होती है तो साक्षात्कार कौशल लिखित परीक्षा आयोजित किया जाएगा। आवेदकों की संख्या के आधार पर ही जो भी लिखित परीक्षा है या कौशल परीक्षा है वो आयोजित की जाएगी, ठीक है। और उसी दिन संभव नहीं होने पर चयन समिति के निर्णय अनुसार आगामी तिथि को लिया जाएगा, जिसकी सूचना पृथक से पात्र अभ्यर्थियों को कार्यालयीन सूचना पटल एवं एनआईसी वेबसाइट पर दी जाएगी, जिसमें कि आप W W W dot Korba dot N I C dot in में दी जाएगी, स्पष्ट रूप से इसमें दिया गया है। अब बात करते हैं आवेदन संबंधी जो दिशा निर्देश है उसके बारे में। तो आप सभी को पता ही होगा कि आवेदन का प्रारूप जो है आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, W W W dot Korba dot N I C dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। अपूर्ण एवं त्रुटिपूर्ण भरे हुए आवेदन पत्रों को निरस्त करते हुए चयन प्रक्रिया में शामिल नहीं किया जाएगा। अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता मान्यता प्राप्त संस्था विश्वविद्यालय से होना अनिवार्य है, ठीक है। अब इसमें एज की बात कर लेते हैं, एज रिलैक्सेशन या एज कितना होना चाहिए। तो 1 जनवरी 2021 को आयु न्यूनतम 18 वर्ष एवं अधिकतम 64 वर्ष प्रबंधकीय पद हेतु एवं अधिकतम 70 वर्ष चिकित्सकीय पद हेतु होना आवश्यक है। आयु की गणना 1 जनवरी दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस की स्थिति में ही की जाएगी। साथ ही यहाँ पर दिया गया है अभ्यर्थी द्वारा अलग अलग पदों पर आवेदन करने की स्थिति में पदवार आवेदन एवं डीडी संलग्न करना अनिवार्य होगा, अन्यथा आवेदन मान्य नहीं किया जाएगा। अब बात करते हैं प्रत्येक पद के आवेदन पत्र के साथ निर्धारित शुल्क जो है वो राष्ट्रीयकृत बैंक द्वारा एनआरएचएम फंड मेन अकाउंट जो नंबर दिया गया है कोरबा के नाम से जारी डीडी बनाकर आवेदन पत्र के साथ संलग्न करना अनिवार्य होगा, जो वापस योग्य नहीं है, ये स्पेशली आपको बता दिया गया है। बिना आवेदन शुल्क के कोई भी आवेदन मान्य नहीं किया जाएगा, उसको अपूर्ण माना जाएगा। अब बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन से कैटेगरी में कितनी फीस लगने वाली है। तो सबसे पहले आप देख लीजिए वर्ग में विकलांग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिला उम्मीदवार हेतु इसमें जो है अगर मानदेय प्रति माह रुपए पच्चीस हज़ार या पच्चीस हज़ार से कम होने पर सौ रुपये, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ रुपये, अनारक्षित वर्ग के लिए तीन सौ रुपये दिया गया है। सोलह हज़ार पाँच सौ या सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये से कम एकीकृत वेतनमान वाले पदों हेतु जिले के मूल निवासी को प्राथमिकता दी जाएगी। अगर जिले में पात्र अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होते हैं तो अन्य जिले से अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। होगा। आवश्यक दस्तावेज में आपको कौन-कौन सी चीज़ें ले जानी है इसके बारे में भी बताया गया है, जिसमें कि दसवीं की अंक सूची, न्यून निर्धारित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के सभी वर्षों की अंक सूची, संबंधित डिग्री, इंटर्नशिप प्रमाण पत्र, छत्तीसगढ़ जो कौंसिल में आपका पंजीयन जो कि लाइव होना चाहिए, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, अनुभव प्रमाण पत्र, केंद्र एवं सरकार राज्य सरकार के उपक्रम के पदों पर कार्य करने के लिए अनुभव के प्रति आपको 10 से 15 अंक दिए जाएंगे, जिसमें कि प्रतिवर्ष 3 अंक होगा। और जो कि राज्य या राज्य सरकार या शासकीय संस्था में कार्यरत नहीं है उनको 2 अंक दिए जाएंगे। स्टाफ नर्स पर प्रशिक्षित मितानिन एवं मितानिन प्रशिक्षक के रूप में कार्य अनुभव के प्रति वर्ष प्रति पूर्ण वर्ष 4 अंक के मान से अधिकतम 20 अंक प्रदाय किए जाएंगे। अनुभव प्रमाण पत्र राज्य स्वास्थ्य संसाधन केंद्र छत्तीसगढ़ का ही मान्य होगा। दोस्तों, साथ ही यहाँ पर जो आवेदन का प्रारूप है वो भी पूरी तरीके से दे दिया गया है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं जिस वेबसाइट से मैंने बताया है, और आपको इसको पूरी तरीके से भरकर इसको प्रोवाइड करना है, या फिर आप स्पीड पोस्ट के माध्यम से ये जो साक्षात्कार है या वॉक इन इंटरव्यू है आप उसमें जा सकते हैं, बिना फिल किए वहाँ पर उपस्थित ना हो। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक और शेयर कर दे। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन भी हिट करें ताकि medical nursing और लेटेस्ट वैकेंसीज की वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।